जब कार्यक्रम की रिकॉर्डिंग के लिए आते हैं तो ऐसा लगता है कि लोग घर बैठे जब कार्यक्रम को सुन रहे हैं तो कुछ ना कुछ नया जाना चाहिए, लोगों तक नया पहुंचना चाहिए, जिससे हमारे भैया विजय जी का आना सार्थक हो जाए।
हाँ, और क्या, हाँ
बड़े भैया जी सुनिएगा गीत,
सुनिए,
फिल्मी दुनिया वालों ने गाया है।
क्या क्या,
अरे खुल गया घूंघट, उठ गया पर्दा, खुल गया घूंघट, उठ गया पर्दा, मुश्किल अब दीदार नहीं। अरे अब देखो अब बीच में अपने कोई भी दीवार नहीं। दादाजी लो साहिब फिर भूल गई मैं, लो साहिब फिर भूल गई मैं, याद मुझे कुछ आया था, लो साहिब फिर भूल गई। दादाजी ये तर्ज है, गीत को सुनेगा। जिस समय सावित्री के पति सत्यवान के प्राण लेकर के यमराज जा रहे हैं, सावित्री पीछे पीछे चल रही।
हाँ,
यमराज ने कहा कि देवी देखिए, समय को कोई टाल नहीं सकता है, इनकी आयु इतनी ही थी, सावित्री नहीं मान रही, पीछे पीछे जा रही है।
क्या बात है,
यमराज ने कहा देवी तुम्हारी इच्छा हो तो कुछ मांग लो।
हाँ
सावित्री ने कहा देना चाहते हो मेरे सास ससुर के नेत्रों की ज्योति वापस कर दीजिए। यमराज ने कहा है वस्तु।
हाँ, ऐसा ही होगा।
फिर यमराज आगे आगे, सावित्री पीछे पीछे।
और क्या,
यमराज ने कहा देवी अगर और इच्छा हो तो कुछ मांग लो, लेकिन तुम्हारे पति के प्राण वापस नहीं कर पाऊंगा।
हाँ, ये है,
सावित्री ने कहा कि अगर देना चाहते हो तो मुझे पुत्रवती होने का वरदान दे दीजिए। यमराज ने कहा है वस्तु,
ऐसा ही होगा।
फिर यमराज आ गए आगे, सावित्री पीछे पीछे। यमराज ने पूछा, देवी तुमने जो मांगा वो हमने दिया, अब क्यों पीछे आ रही हो?
और क्या?
बोले आपने वरदान दिया कि आप पुत्रवती होंगी। बोले हाँ दिया तो दिया, मेरा वचन अटल है।
हाँ रहा।
सावित्री ने कहा आपने कहा पुत्रवती होगी, लेकिन बिना पति के कैसे? मेरे पति के प्राण तो आप लिए जा रहे हैं।
और क्या?
और जब ऐसा सुना तो आदरणीय दादाजी सुनिएगा,
सुनिए।
अरे मांगे की खातिर मांगे ललन जो तुझे को तेरा कर तारा मिला। क्या बात है?
क्या बात है, क्या बात है?
देखो
ये है बारीकियां।
क्या बात है,
क्या बात है मुकेश?
आपके बराबरी की कोई मेहनत कर नहीं रहा है, मोबाइल से लेकर ढोलक तक।
ना ना, बस
सुनिए,
मोबाइल से लेके ढोलक तक और पूंछ से लेके बड़े गांव तक। और क्या? वाह मुकेश,
हमारी माताएं बहनें बैठी हैं, जरा आप लोग सुनिएगा इस गीत को।
सुनिए।
जब देवताओं ने देखा कि सावित्री अपने पति के प्राण वापस ले आई तो देवता प्रसन्न होकर के फूलों की बारिश कर रहे हैं और इंद्रदेव कहने क्या लगे,
क्या बेटा क्या?
मांगे की खातिर मांगे ललन जो तुझे को तेरा कर तार मिला, अरे पतिव्रता के आगे यम का अधीन यम तार तार मिला। क्यों? मांग से तेरी मांग सजी ये, जो तूने मांग मांगी है सावित्री, उससे तेरी ये मांग सज गई है। सुनिएगा, मांग से तेरी मांग सजी है, क्यों मांगी ऐसी मांगी थी, सभी देवों को मांगी जची है, मांगी ऐसी मांगी थी।
सुनिए।
यहाँ सावित्री की जो मांग उसने की उससे उसकी मांग सज गई बड़े भैया।
हाँ,
अब दूसरी जगह ठीक अपोजिट इसका देखिए,
कैसे कैसे बेटे?
कैकेयी माता को भवन में है और जब ये महाराज दशरथ को पता चला तो को भवन में पहुंच गए। बोले कैकेयी
कैकेयी,
इतनी उदास क्यों लग रही हो?
ओहो,
अरे किसी ने तुम्हारी तरफ उंगली उठाई हो तो उसका हाथ कटवा दो,
और क्या हाथ क्या उसकी दसों उंगलियों के नाखून खिंचवा लूं।
किसी ने तुम्हारी तरफ नजर उठाई हो तो उसकी आंखें फुड़वा दो,
हाँ, ताकि वो जीवन भर ब्लैक कलर का चश्मा लगाकर घूमे।
नहीं तो किसी राजा को रंग बना दो, किसी रंग को राजा बना दो।
हाँ
अरे नहीं महाराज, दो वरदान तो दे नहीं पाए, आए राजा को रंग बनाने वाले।
हाँ, ए महाराज ज्यादा न फेंको।
अरे मेरा भूलने का स्वभाव है, बिसर गया, दो के बदले चार मांग लो। तो कैकेयी ने मांगा, सुनाओ प्राण प्रिय भावत जी का, देहु एक बार भरता है टीका। दूसरे बार मांगो कर जोरी, कौन सा वरदान है जो हाथ जोड़ के मांगना पड़ रहा है? तापस वेश विशेष उदासी, 14 बरस राम वनवासी। और जब राम जी वन को चले गए तो भैया भरत आए, पता चला कि राम जी को वनवास हो गया। तो भरत जी कह क्या रहे हैं माता के कैसे, सुनिए।
क्या बेटा क्या?
मांगो में तूने मांग लिया बल, रघुपति को वनवास मिला।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे मुकेश,
मुकेश भाई के साथ में अति ज्यादा लगी है, सुनिएगा। भरत जी कह रहे हैं माता क्या कैसे, माँ मांगो में तूने मांग लिया बल, रघुपति पति को वनवास मिला, अरे नारी के विश्वास में आके निरपति को उपहास मिला। क्योंकि मां मांगे से सोनी मांगे हुई है। सावित्री की मांग से मांग सज रही है, लेकिन कह गई है यार जिसकी मांग से मांग उजड़ जाती है। मांग से सोनी मांगी हुई है, क्यों मांगी ऐसी मांगी थी। आखिरी टुकड़ा सुनिए।
सुनिए।
पहले सावित्री की मांग सज गई, कैकेयी की मांग उजड़ गई, केवल मांग से ही। आखिरी में सुनिएगा।
सुनिए।
द्रौपदी जिसने पूर्व जन्म में भोलेनाथ की तपस्या की, भोलेनाथ से वरदान मांगा, वरदान में कहा वर दो वर दो वर दो वर दो वर दो, 5 बार वर दो वर दो कहा। भगवान भोलेनाथ ने कहा ए मस्तु, तुमने 5 बार वर मांगा है, इसलिए जाओ तुम्हारे 5 वर यानी 5 पति होंगे। वही कुंती, कुंती 5 पांडवों की माँ है। इधर अर्जुन जिस समय भैया जी, जिस समय स्वयंवर से द्रौपदी को जीत करके लाए, और स्वयंवर ऐसा वैसा स्वयंवर नहीं है, उस स्वयंवर में एक शर्त है कि एक कढ़ाई में पानी, एक कढ़ाई में तेल भरा हुआ है भैया जी, ऊपर मछली घूम रही है और वो मछली की परछाई कढ़ाई में देख करके उसके नयन पुतरी में तीर मारना है, यानी कहीं पे निगाहें तो कहीं पे निशाना। ऊपर मछली, उसकी इधर नीचे नयन पुतरी,
पुतरी ऊपर मछली नीचे नैन पुतरी।
और लेकर के आए अर्जुन ने अपनी वीरता से द्रौपदी को स्वयंवर से लाए, लेकिन माता कुंती के पास आए, बोले माँ मैं कुछ लाया हूँ। माँ ने कहा बेटा जो भी लाए हो पांचों भाई बांट लो, पांचों भाई बांट लो। माँ मैं तो एक नारी को लाया हूँ, अरे मुझसे क्या निकल गया। लेकिन माता कुंती ने कहा कि मैंने कह दिया है। बोले माँ ने जो कह दिया वो भी माना जाएगा। लेकिन सोचिए एक पत्नी के 5 पति होंगे क्या?
और पांच पति होंगे उस नारी को फिर भी सम्मान मिल रहा है।
और क्या
भैया जी, तो पांचों पति स्वीकार कैसे कर रहे हैं? फिर समस्या खड़ी हो गई।
हाँ
वेदव्यास जी ने इसका निराकरण किया। वेदव्यास जी ने समस्या का हल ढूंढा और हल ये मिला कि भैया जी, जो द्रौपदी जिस पति के साथ में रहेगी, संभोग करेगी, प्रातः स्नान करने के बाद, भैया जी प्रातः स्नान करने के बाद वो पुनः कौमार अवस्था में आ जाएगी।
ये कथा को समझते रहिए।
और वही द्रौपदी पंच कन्याओं में आती है।
हाँ
और एक और संयोग देखिएगा, बहू द्रौपदी पंचकन्या में है तो सास भी कम नहीं है, कुंती भी पंचकन्या में है।
क्या बेटे, हाँ
सुनिएगा
सास बहू दोनों पंचकन्याओं में है। क्या बात है?
भैया जी, मांगो में जैसा मांग लिया वर, वैसा उसे वरदान मिला। अरे पांच पति के साथ में रहकर फिर भी उसे सम्मान मिला। लेकिन यहाँ वो सुहागन भी है और कुंवारी भी है, दोनों अवस्थाएं हैं।
हाँ
तो दादा ज्ञानी जी कहना पड़ा, मांग ये सुनी देखी भरी ये, सुनी भी और भरी भी है।
क्या? सुनते रहिए।
मांग ये सुनी देखी भरी ये, क्यों मांगी ऐसी मांगी थी, मांगी ऐसी मांगी थी, मांगी ऐसी मांगी थी, मांगी ऐसी मांगी थी। एक गीत निकाला है और गा रहे हैं
कौन सा? क्या क्या?
कि जब से निकले लू घर से बहुरिया, सुनिएगा भैया जी, जब से निकले लू घर से बहुरिया, सब डाले लमो पे नजरिया सब छूवे न चाहे मेरे गोरे गाले रे, गोरे गाले रे, अरे गोरे गाले रे। सच का तनु का तो गोरी तोरी चुनरी पर लाल लाल रे, ऐसा का
ऐसे कहा।
तो गोरी तोरी चुनरी पे लाल लाल रे, रोड पे चले लू कमाल चाल रे। आदरणीय विजय और उपस्थित श्रोता बंधु, मतलब ये तर्ज से आगे मर्ज होना चाहिए। आप लोग तर्ज में हंस गए, लेकिन बात तो तब है जब मर्ज में अपने आप ताली बज जाए।
और क्या?
भगवान भोलेनाथ से माता भवानी ने कहा कि प्रभु मुझे अमर कथा पान कराइए।
प्रभु हाँ,
भोलेनाथ ने कहा ठीक है भवानी, आपकी इच्छा है तो आपको अमर कथा जरूर सुनाएंगे, लेकिन एकांत में।
और क्या? ये एकांत में।
भोलेनाथ माता भवानी को एकांत में पर्वत पर ले गए। भैया जी, भोलेनाथ ने अपना डमरू बजाया कि कहीं कोई जीव जंतु वहां ना ठहर पाए, क्योंकि अमर कथा है, जो भी सुनेगा वो अमर हो जाएगा।
हाँ,
भगवान भोलेनाथ ने डमरू बजाया, सारे पक्षियों को उड़ा दिया, सारे जीव जंतुओं को वहां से भगा दिया।
और क्या? हाँ,
अब केवल माता भवानी और भोलेनाथ।
जय हो।
भोलेनाथ कथा सुना रहे हैं और माता भवानी हुंकारी भर रही हैं।
ये
माता हुंकार देते जा रही है और भोलेनाथ कथा सुनाते जा रहे हैं। लेकिन
तभी
तभी हुआ क्या भैया दादाजी, सुनिएगा।
सुनिए, कथा को सुनिए। हाँ, समझते भी रहिए।
माँ सोई कथा में जरा है,
बहुत बढ़िया।
क्या बात है,
वाह बेटे वाह।
कथानक सभी को मालूम है, कोई अपरिचित नहीं है। माता भवानी जरा सा सो गई कथा में, सुनिएगा।
सुनिएगा।
माँ सोई कथा में जरा है, तभी तोते ने हुंका भरा है। एक तोते का अंडा था, उसमें जीव पड़ गया और जीव आ गया। माता भवानी सो गई और माता भवानी का जैसे हुंका देना बंद हुआ तो वो तोता हूं हूं।
मसोई कथा में जरा है, तभी तोते ने हुक्का भरा है। तब देखा शिव शंभू ने दाएं बाएं रे, दाएं बाएं रे, अरे दाएं बाएं रे। और जैसे ही देखा कि ये तोते का बच्चा, तब देखा शिव शंभू ने दाएं बाएं रे, दाएं बाएं रे, अरे दाएं बाएं रे। तो चला शूल शंभू का साए साए रे। भोलेनाथ ने अपना त्रिशूल उठाया और त्रिशूल उठा दिया, भैया जी छोड़ दिया तोते के पीछे। तो चला शूल शंभू का साए साए रे, तो करके भागा तोता वो टाए टाए रे। धन्यवाद है। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हुई।
ना ना ना, यहाँ खत्म ना करना।
अब तोता भाग रहा है, त्रिशूल पीछे पीछे जा रहा है। अब जाए कहाँ? तभी उधर देखा वेदव्यास की पत्नी को अचानक जमुआई आई, और जैसे ही जमुआने लगी तो दादा ज्ञानी जी जब देखा एक नारी को मुंह बाएं रे, तो लखा एक नारी को मुंह बाएं रे, तो अंदर गया तोता कर टाए टाए रे। तोता अंदर चला गया। भोलेनाथ पहुंच गए। बोले तू अंदर चला गया तो बच जाएगा क्या? भोलेनाथ बोले अब बचेगा नहीं। अरे बोले शिव शंभू अब हम ना जाए रे, हम यहीं बैठे रहेंगे।
और क्या?
अरे बोले है शंभू हम ना जाए रे, तो तोता भी बोला हम ना आए रे। बोले आना तो तुझे पड़ेगा। अरे जो माँ के गर्भ में चला जाता आ जाता भैया जी, उसको 9 महीने बाद तो बाहर आना ही पड़ता है।
और क्या?
अंदर से आवाज आई, बोले नाथ आप गलत फहमी में हैं, हम 9 महीने बाद भी नहीं आएंगे।
और क्या?
भोलेनाथ बोले हम तब तक तुम आओगे नहीं, यहीं बैठे रहेंगे। भैया जी 9 महीना छोड़िए, 1 साल, 2 साल, 5 साल, 7 साल, 10 साल नहीं, पूरे 12 साल बीत गए, बाहर नहीं निकले। तब देवता घबराने लगे कि भोलेनाथ अब तो आप जाइए नहीं तो क्या हो जाएगा। भोलेनाथ ने कहा ठीक है मैं आ रहा, तू जीता अब निकाला, मैं भी तुझे वरदान देता हूँ।
आजा।
तो बाहर निकले, वही बने श्री सुखदेव जी महाराज, जिन्होंने कथामृत पान कराया।
बहुत अच्छे,
वही सुखदेव जी महाराज जी ने श्रीमद् भागवत कथा का पान कराया।
जय हो।
लेकिन बड़े अचरज की बात है, भगवान भोलेनाथ के आराध्य कौन है?
कहो राम जी।
राम जी। इन्होंने तोते पे त्रिशूल छोड़ा तो राम जी भी पीछे नहीं हटे।
और क्या?
जिस समय जयंत ने चोंच मार दी, एक हमारे भाई गाते भैया जी दादाजी बड़ा अच्छा लगता मुझे, जयंत ने चोंच मार दी जानकी के, तो राम जी को गुस्सा आया, राम जी ने सीख उठाई और उस कौवे की यानी जयंत के पीछे छोड़ दी और तीर रूप में वो सीख जा रही है भैया जी, तीर रूप में जा रही है, कौवा आगे आगे। तब करिया का सूझे नजरिया, सुनिएगा, अरे करिया का सूझे नजरिया, कहीं मिलती न कोई डगरिया। तब भागा वो कागा दाएं बाएं रे, दाएं बाएं रे, अरे दाएं बाएं रे। जब चला तीर रघुवर का साए साए रे, तो चला तीर रघुवर का साए साए रे, तो करके भागा कागा वो काए काए रे। और हमारे एक छोटे से भाई है सदेवा, बड़ा अच्छा लगता उनके मुंह से। भैया जी जब कौवा भागा, दादाजी कौवा भागा, कहीं जगह नहीं मिले तो सभी देवताओं के पास गया।
हाँ।
सब देवतन के छूबे वो पाए पाए रे, बचा लो। सब देवतन के छूबे वो पाए पाए रे, देवता वो करते हैं बाय बाय रे। जाइए जाइए,
जाइए,
यहाँ हम बचाने वाले नहीं है।
जाओ।
चिड़िया बोली बहुत ज्यादा अपने आप को समझता था ये कौआ, अब आया समझ में।
कौआ, और क्या?
कौआ बोला गुस्से में, हमारी तो जान आफत में है ही, तुम मजा ले रही हो। अरे अब ना कर तू चाय चाय रे, ऐसे ना कर तू चाय चाय रे, करके वागा धोता। बोले शंकर भगवान की धन्यवाद है, स्वागत है।
जय।
एक बार कल्पना जी के सम्मान में तालियां बजा दीजिए। ये लोग बीच में क्यों जा रहे हैं, हमारी समझ में नहीं आ रहा। अभी बहुत सुंदर कटपीस आपने प्रस्तुत किया है, बहुत अच्छा लगा। लेकिन अगर आज का युग होता तो न शंकर जी त्रिशूल चलाते, न राम जी बाण चलाते। अब तो क्या होता, गोली चल जाती, अब धाए धाए नहीं। अगर कोई किसी की पत्नी को छेड़े खानी करेगा तो यही होता। बहुत अच्छे ढंग से आप लोग सुन रहे हैं, बहुत अच्छा प्रसंग आपने लिया, यमराज का प्रसंग लिया, भगवान शंकर का लिया, बहुत अच्छा लगा। कल्पना जी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आपको। मुझे एक घटना याद आती है। एक बार जैसे सावित्री के पति के प्राण लेके यमराज गए, तो यमराज जी एक बार यहाँ आ गए एक आदमी के घर। देखे यमराज से कोई नहीं बच सकता, तो यमराज उस आदमी के घर आए और बोले, चलो राम खिलावन तुम्हारा नंबर आ गया, हमारे पास सूची है, सबसे ऊपर तुम्हारा नाम है। तो राम खिलावन ने दिमाग लगाया, उन्होंने कहा भगवान पहली बार हमारे घर आए हो, चाय नाश्ता तो कर ही लो। यमराज को चाय पिलाने लगा। जब यमराज जी चाय पीने लगे तो राम खिलावन ने सूची में ऊपर नाम काट के नीचे लिख दिया, सोचा बाद में नंबर आएगा। यमराज जी जब चाय पी चुके तो उन्होंने कहा खिलावन तुम्हारी भक्ति से बहुत खुश हुए, अब हम ऊपर नहीं नीचे शुरू करेंगे। जोरदार तालियां।
जब से निकली लू घर से बहुरिया, सब लड़ा, अरे सब लड़ावे ले हमसे नजरिया, सब छुए का चाहे हमरे गोरे गाल रे, सब छुए का चाहे हमरे गोरे गाल रे, गोरे गाल रे। तो गोरी गोरी चुनरी, अरे गोरी तोरी चुनरी मन लाल लाल रे,
क्या बात दादा, ये उम्र ये गाने और क्या।
गोरी तोरी, अरे गोरी तोरी चुनरी मन लाल लाल रे, अरे रोड पे चले लू कमाल चाल रे,
ये आराम से मास्टर।
अरे गोरी, हाँ गोरी तोरी चुनरी मन लाल लाल रे,
ये भी है।
गोरी गोरी चुनरी मन लाल लाल रे, अरे रोड पे चले लू कमाल।
गोरी तेरी चुनरी लाल लाल रे, रोड पर चले लू कमाल चाल रे। गोरी तेरी चुनरी लाल लाल रे, रोड पर चले लू कमाल चाल रे। बस बेटे।
बहुत बढ़िया कटपीस आई है। डर के भागा तोता बोला टाए टाए रे। आप लोग जानते हो तोता टाए टाए ही बोलता है और कुछ नहीं कहता है, टाए टाए करता है।
टाए टाए।
बहुत अच्छा है कल्पना जी, प्रयास कर रहा हूं।
हाँ
वैसे गांव गांव में लाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो त्रेता में मिल रहा था तो आपको मौका मिल जाता कि दादा हमारी कटपीस तो सतयुग की थी, तो आप त्रेता में पहुंच गए।
हाँ कल्पना। हाँ हाँ
तो हमने कहा नहीं, बेईमानी नहीं करनी चाहिए, ईमानदारी।
ना ना ना, धन्यवाद।
दक्ष प्रजापति, उन्होंने अपने यहाँ एक विशाल यज्ञ का आयोजन किया।
समझिए।
उसमें यक्ष, किन्नर, गंधर्व, ऋषि मुनि तमाम लोग आमंत्रित थे। सबको निमंत्रण दिया, लेकिन भगवान भोलेनाथ को नहीं दिया।
हाँ
माता पार्वती ने कहा, स्वामी हमारे पिताजी यज्ञ कर रहे हैं, मैं जाना चाह रही हूं।
हाँ
कहा जाना तो नहीं ठीक है, क्योंकि जब निमंत्रण नहीं आया है तो नहीं जाना चाहिए।
नहीं जाना चाहिए देवी।
लेकिन माता सती ने कहा कि स्वामी, पिता के यहां अगर पुत्री बिना निमंत्रण के भी पहुंच जाए तो कोई अपमान नहीं है। कहा तुम्हारी इच्छा नहीं मान रही तो जाओ। वो चली गई, लेकिन वहां पहुंची तो भगवान शिव का वहां सब अपमान कर रहे थे, उनकी निंदा कर रहे थे, आलोचना कर रहे थे। यह बात माता सती से नहीं सहन हुई और उन्होंने उसी यज्ञ कुंड में कूद करके अपने प्राण दे दिए। इधर जब भोलेनाथ को मालूम हुआ,
हाँ समझिए।
और जब मालूम हुआ तब शिव पहुंचे हैं जब ससुररिया।
ये शाबाश शाबाश बड़े, शाबाश बड़े, शाबाश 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 शाबाश, जीते रहो मेरे लाल।
अरे शिव पहुंचे हैं जब ससुररिया, क्यों पहुंचे? मोरी जल गई अगिन मां मेहरिया।
क्या बात है, बहुत अच्छे। ये है, समझिए, ये देखिए।
शिव पहुंचे हैं जब ससुररिया, मोरी जल गई अगिन मां मेहरिया। जब पटका जटा के, जब पटका जटा से है एक बाल रे, जब पटका जटा का है एक बाल रे, एक बाल रे,
कैसे?
तो एक बाल का पैदा एक बाल रे।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
बालिका थी भद्रकाली और बाल माने बालक वीरभद्र।
वाह।
शिव पहुंचे हैं जब ससुररिया, तो मोरी जल गई अगिन मां मेहरिया। जब पटका जटा का है एक बाल रे, एक बाल रे, तो एक बाल का पैदा एक बाल रे, एक बाल का पैदा एक बाल रे, और करे लागे धरती को लाल लाल। कल्पना सुनिएगा, वो यज्ञ को तहस नहस करने लगे, जो भी सामने आ रहा है उसको मार रहे हैं, धरती खून से लाल हुई जा रही।
लाल लाल।
एक बाल का पैदा एक बाल रे, और करे लागे धरती को लाल लाल। यहाँ तक कि दक्ष प्रजापति का भी सिर काट दिया। अब देवताओं ने भोलेनाथ से प्रार्थना किया कि आप प्रभु दयालु हैं, यज्ञ जो हो रहा था ये देवताओं के और संसार के लिए कल्याण के लिए ही हो रहा था, तो महाराज कुछ ऐसा उपाय करे कि यज्ञ पूरा हो जाए। तब दक्ष प्रजापति के सिर पर एक, उनके धड़ पर एक बकरे का सर लगाया गया। बकरे को दूसरी भाषा में अज कहते हैं, बकरे का नाम एक अज भी है। देखिए आप, तो कटे धड़ पे है अज की खोपड़िया,
शाबाश रे शाबाश, जीते रहो जीते रहो मेरे लाल।
कटे धड़ पे है अज की खोपड़िया, अज माने बकरे की खोपड़ी, कटे धड़ पे है अज की खोपड़िया। और वो कर क्या रहा है? करे मैं आवाज उधर आ रही तो इधर भी कोई आवाज तो आनी चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
कटे धड़ पे है अज की खोपड़िया, अरे करे मैं वो अज की खोपड़िया।
अरे मैं वो अज की खोपड़िया, अरे मैं वो अज की खोपड़िया।
अरे बंदयालु गए, बंदयालु गए शंभु दयाल रे, शंभु दयाल रे। तो शिव पहुंचे हैं जब ससुररिया, और मोरी चली गई अगिन माँ में। प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की।
ये क्या बात है?
मांग की खातिर मांगे ललन वो, मुझको तेरा करतार मिला। और कुछ नीचे की लाइन थी, तार तार मिला। बहुत अच्छा गीत है आपका।
बात आगे बढ़ा रहा हूं मैं। जब यमराज से प्राण छीन लाई सावित्री, सत्यवान जीवित हो गए, तो बहू को देख करके सत्यवान के माता पिता बड़े प्रसन्न हुए और वो अपनी बहू सावित्री से कह रहे हैं, क्या? वर में तूने, वर में तूने वर को मांग के, यमराज से वर में तूने अपने वर को मांग लिया बेटी, बहुत बड़ी बात है।
बहुत बड़ी बात है बेटी।
वर में तूने वर को मांग के सूना घर गुलजार किया, वर के बिन तू घर में रही ना। जब तूने देखा तेरा वर जीवित नहीं बचा तो तू घर में नहीं रुकी और सीधे यमराज के पीछे पीछे चल दी। वर के बिना तू घर में रही ना, रो रो नयन जार जार किया। वर में तूने वर को मांग के सूना घर गुलजार किया, सूना घर गुलजार किया। अब क्योंकि आपके गीत में युग भी लगे हैं, तो देखें आप, त्रेता में आपने कैकेयी बन के कहा, तो मैं दशरथ बन के बोल रहा हूं।
नोट करिए।
वर कैसा तूने है मांगा, जीना तू भर कर डाला। और मांग भारत को राजा, मांग पर में भरत को राजा, तूने ये क्या कर डाला। क्यों कि वर को तूने दुख दे करके, वर को तूने, वर से वर तूने ये मांग के, दुख तूने ये वर से तूने वर को मांग के, नैनों में आंसू की धार दिया। वर में तूने वर को मांग के, अरे सोना घर गुलजार किया। एक टुकड़ा और द्वापर से दे रहा हूं। रो रो पुकारे दीन द्रौपदी, लाज बचैया आ जाओ। बहन तुम्हारी रोती है अब, अरे बहन के भैया आ जाओ। मेरे पांचों, मेरे पांचों वर, अरे मेरे पांचों वर अब देखो कैसे है लाचार किया। पर में ने वर को मांग के अरे सोना घर गुलजार किया, सोना घर गुलजार किया। प्रेम से बोलिए शंकर भगवान की।
जब से निकले लू घर से बहुरिया, सब डाले लमो पे नजरिया, सब छुवे न चाहे मेरे गोरे गाले रे, गोरे गाले रे, अरे गोरे गाले रे। सच का तनुका।